इस वीडियो में हम arithmetic operations and functions करेंगे और उनकी domain find out करना अगर आपके पास दो function हो अगर आप उनको add करते हो या उन दो functions को subtract करते हो एक दूसरे से अगर उनको multiply करते हो या उनको divide कर देते हो ठीक है तो उनकी जो domain आएगी वो पहले function और दूसरे function की domain के intersection होगी domain of f intersection domain of g क्या बन जाएगी domain of f plus g इसी तरह intersection subtraction में भी दो का intersection होगा domain minus f f minus g का और इसी तरह को दो multiply हो रहे हो तब भी दोनों के अलगर एक domain का intersection क्या होगा f into g का domain होगा division के लिए एक चीज तोड़ी सी डिफरेंट है इसमें भी दोनों का intersection होगा लेकिन आप उस में से subtract कर देते हैं उस domain में से आप निकाल देते हैं exclude कर देते हैं कुन सी चीज़ जिस पे वो सारे x value जिस पे g of x सी फिस टू जीरो हो ठीक है तो चलिए examples की तरफ चलते हैं यह आपको function के वहना f of x और दूसरा के वहना g of x तो पहले आप से करते हैं कि find out f of x f plus g f minus g f g and so on so आपके पास है f plus g of x का मतलब है f of x plus g of x f of x is 1 plus x minus 2 plus g of x है x minus 3 so यह constant है यह constant है और यह simple x है x plus square root x minus 2 और यहां से आजाएगा minus 2 तो यह आपका f plus g बन गाई इसी तरह f minus g of x का मतलब है कि आप f of x में से g of x को minus कर दो f of x है one plus square root x minus 2 minus g of x है x minus 3 तो one plus square root x minus 2 minus multiply हो जाएगा तो minus multiply हो जाएगा थे minus x और minus minus plus 3 ताब constants का multiple add कर दें यहां minus x plus root x minus 2 और यहां से आजाएगा plus 4 ठीक है इसी तरह यह आपने सिर्फ functions find out किये आप f of g को अगर आपने find out करना हो तो इसका मतलब है दोनों को multiply कर दें तो आपके पास f है one plus square root x minus 2 और g आपके पास से एक्स माइनस 3 तो है आपका f into g हो जाएगा इसी तरह एफ डिवाड़ बैजी अगर करना हूं तो f one plus square root x minus 2 divided by g क्या है x minus 3 ठीक है तो इस तरह से आप यह functions के उपर जो operation जे हो रहे हैं वह आप find out कर सकते हैं इसी तरह अगर 7 f इसका मतलब है आपने f को 7 multiply करना है seven plus seven times root x minus 2 ठीक है अब आते हैं इसके domain की तरफ तो let's talk about the first one f plus g आपके पास f और आपके पास सब्सक्राइब कर दें ठीक है हमारे पास f की domain क्या है आपके function पर आप देखें तो f is this one इसमें आप क्या पास square root of square root means की two minus f की domain के अगर बात करें तो two x minus two should be greater than or request to zero it means x should be greater than or request to two तो जो आपके पास f की domain है वो है two or two से greater ठीक है इसी दरा g की domain क्या है g की domain में आपके पास c है जिसमें सारे real values आ जाती है some minus infinity to plus infinity यह minus infinity is plus infinity यह minus infinity यह plus infinity अब दोनों का intersection कौन सा है यह तू वाला तू से positive infinity रख दोनों के अंदर है तो आपकी जो f plus g की domain है वो है two to positive infinity including two ठीक है इसी तरह अगर आपने f minus g का करना हो तो उसका भी same domain आएगा इसी तरह अगर आपने f into g का करना है तो उसका भी exactly same domain आएगा difference आ जाता है किस चीज़ में इस वाले में तो इसमें क्या चीज़ difference होगी कि domain यहीं होगा ठीक है इसमें एक चीज एक्स्ट्रा आजएगी वह एक्स्ट्रा चीज़ किया है कि आपने कुछ exclude करना है कुछ सी चीज़ exclude करनी है जी ओफ एक्स यहाँ पर जी ओफ एक्स किया है एक्स माइनस 3 जी एक्स तो 0 जो एक्स माइनस 3 है इसमें साब एक्स की वेल्यू नहीं कारनी है और यह वेल्यू एक्स्ट्रूड हो जाएगी आपके domain में से तो आपके domain क्या है 2 से लेकर positive infinity तक 2 के बाद 3 आता है जो 3 included नहीं है इसका मतलब है 3 इस तरफ भी bracket और इस तरफ भी bracket तापकि domain बन जाएगी F over G की जो domain होगी 2 to 3 और 3 से positive infinity इसका मतलब 3 नहीं होगा यह हमने exclude कर दिया यहां तक यह और यह इसकी domain होगी इसको मैंने इंटावर नोटेशन में लिख दिया है ठीक है तो I hope अगर आपके पास इस तरह के function given हो तो आप उनकी domain निकाल सकते होगे